नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से MrEngineers चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा mivan shuttering मतलब कि aluminium formwork को कैसे हैंडल करना है, कैसे उसको क्लीन करना है, उसके ऊपर जो सीमेंट स्लरी चिपकी हुई रहती है तो उसको कैसे साफ़ करना है वो मैं आज आपको बताऊंगा। हम ये क्लीनिंग का काम केमिकल से करने वाले हैं। ये है कॉन क्ली केमिकल है जो कि 50 लीटर के कैन में आता है। उसका रेट है एक लीटर का साठ रुपया सत्तर रुपया जैसा है। अपने को कैसे क्लीन करना है, उसमें क्लीन करते वक्त क्या क्या बातों का ध्यान रखना है वो सब मैं आपको बताऊंगा। ये जो पीछे में आपको वाइट कलर की पीवीसी की टंकी दिख रही है वो कम से कम ढाई सौ दो सौ लीटर की है। उसमें ये सब केमिकल डालना है। मेरे पास ये जो केमिकल है वो पुराना केमिकल है, मतलब एक बार यूज़ किया हुआ था, पहले मैंने यूज़ किया हुआ केमिकल है। ये केमिकल है वो बहुत ही सेंसिटिव केमिकल है, उसमें से स्मेल भी बहुत आती है और वो मान के चलो एक टाइप का एसिड ही है, 99% एसिड है उसमें। वो देखिए आप उसको खोलने के बाद ये सब कैसे मुंह हिला रहे हैं, मतलब उसमें कितनी स्मेल आ रही है वो आपको समझ में आ रहा होगा। इस केमिकल को यूज़ करते वक्त आपको बहुत ही प्रिकॉशन का ध्यान रखना पड़ेगा, बहुत ही सेफ्टी का यूज़ करना पड़ेगा। आपके हाथ में हैंड ग्लव्स लगा हुआ चाहिए। ये केमिकल है पूरा वाइट कलर का आता है, लेकिन ये है मेरे पास जो कि वो यूज़ किया हुआ है तो ऐसा कलर उसका दिख रहा है, बाकी उसका कलर वाइट कलर आता है, पानी जैसा दिखता है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वो टंकी में सब केमिकल का ड्रम खाली कर देंगे। आपको एक बात मैं ख़ास बता दूं दोस्तों, आपके पास सेफ्टी का पूरा मतलब होना चाहिए, क्योंकि बिना सेफ्टी आप इसको यूज़ करेंगे और आपके कपड़े में या हाथ पे लग जाएगा तो आपको बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। पिछली बार मेरे एक लेबर को हाथ पे लग गया था, उसने हैंड ग्लोव्स पहना ही था, लेकिन क्या था कि उसमें कहीं छेद हो गया था तो अंदर चला गया होगा, तो उसको पता भी नहीं था कि मेरे शरीर पर केमिकल लग रहा है। तो उसने तो पूरा दिन काम किया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, दो दिन बाद उसको वो केमिकल का असर दिखा, पूरा हाथ में मतलब वो ऐसा खुजली खुजली हो गया और दवाई लेने से भी कम से कम बीस दिन लग गया था उसको ठीक होने में। तो देखिए इसमें गैस जनरेट हो जाता है, ड्रम है उसको हिलाएंगे तो उसको उसमें गैस जनरेट हो जाता है, तो उसको खोलते वक्त भी ध्यान रखना पड़ेगा। मुंह पे मास्क लगाना ज़रूरी है, आंखों पे चश्मा लगाना ज़रूरी है और कपड़ा बिगड़े नहीं इसके लिए ये सूट लगाना ज़रूरी है। हैंड ग्लव्स कम से कम आपकी हाथ पूरा ढक दे उतना लंबाई होना ज़रूरी है। पीछे जो ये मटेरियल है वो मैंने सफाई करने के लिए रखा है। अभी मैं आपको बताऊंगा उसको कैसे यूज़ किया है। ये जो ये अपना mivan का फर्मा है उसको केमिकल में डाल दिया था। केमिकल का इफ़ेक्ट थोड़ा स्लो है, मैं आपको दो ड्रम नया डाल के दिखाऊंगा कि उसका इफ़ेक्ट कैसा रहता है। तो सिंपल ही है, उसमें आप एक डुबा डुबा के ऊपर नीचे करके केमिकल वेस्टेज ना जाए, क्योंकि इसका जो ये रहता है सपोर्ट, साइड सपोर्ट ये सब रहता है, उसमें केमिकल इकट्ठा हो जाता है। तो उसको आपको बारी बारी से दो बार ऊपर नीचे करना है, एक साइड से ऊपर कीजिए फिर दूसरी साइड से ऊपर कीजिए, ऐसे तो पूरा केमिकल बाहर निकाल दीजिए। उसके बाद ही आप उसको फालका को धोने के मतलब फर्मा को धोने के लिए आगे भेजिए। उसको फिर साफ़ पानी से पानी मार के वॉश करना पड़ता है। इधर पीछे भी अपने पास देखो ये वाटर का पाइप रखा है, तो उसको पानी मार के धोना पड़ता है, तभी उसके ऊपर से सभी मतलब जो केमिकल का इफेक्ट है वो भी दूर हो जाता है और फल का पूरा मतलब एकदम नया चमकीला दिखता है। आप देख रहे हो कैसा चमक रहा है अपना जो है फर्मा वो। ऐसे पूरी तरह से उसको साफ़ करना ज़रूरी है, पानी मारना बहुत ही ज़रूरी है। अगर पानी नहीं मारा और आपने ऐसे ही केमिकल को छोड़ दिया तो केमिकल इफ़ेक्ट से अपना जो फर्मा है वो बेंड होने का चांसेस बढ़ जाता है। दूसरा बात, उसके ऊपर काला जंक लग जाता है। मैं आपको दिखाऊंगा, मैं ऐसा भी एक ट्राई किया हूँ तो उसको दिखाऊंगा कि उसमें कैसे जंक लग गया था, वो मैं सबसे आखिरी में दिखाऊंगा आपको। एक बार फिर से बता दूं दोस्तों, इसके लिए आपको सेफ्टी का कोई भी मतलब थोड़ा सा भी आपको नहीं करना है। सेफ्टी बहुत ही ज़रूरी है इसमें। अगर आपने बिना सेफ्टी को काम किया तो ये आपको भारी पड़ सकता है। दूसरी चीज़ मैं ये बता दूं, आप कितनी भी सेफ्टी यूज़ करोगे लेकिन इसका जो स्मेल है वो आपके शरीर पे जाएगा ही जाएगा। तो अगर आपका ये क्लीनिंग का प्रोसेस दो दिन से ज़्यादा चलने वाला है तो आपको लेबर भी बारी बारी से बदलानी पड़ेगी। मतलब कि आज चलो एक टीम ने काम किया है, छः सात घंटा काम किया है, तो दूसरे दिन आपको दूसरे छः छः सात लोग की दूसरी टीम को काम पे लगाना चाहिए। पहली वाली टीम को रेस्ट देना चाहिए। रेस्ट नहीं मतलब तो दूसरी जगह पे काम पे लगा दो तो आपको सही रहेगा। क्योंकि अगर आप एक ही टीम से हर रोज़ काम करवाते रहोगे तो उसको उल्टी होने का चांसेस रहता है। तो उसके ऊपर उसको भूख भी कम लगती है, खाना भी कम खाते हैं वो लोग जब जब तक ये काम चलता है। तो आपको क्या करना है, लेबर को लेबर टीम दो रखनी है। आज पहली टीम से काम करवाइए, कल दूसरी टीम से काम करवाइए। और एक बात आपको बता दूं, देखिए अभी हम इसमें डाल रहे हैं ये जो ये कितना मतलब इसके ऊपर सीमेंट स्लरी चिपका हुआ है, तो ये हम हम डाल रहे हैं इसमें टंकी में। डालते ही आपको एक मतलब एक ऐसा दिखेगा उसका केमिकल इफेक्ट कितना तेज़ है, वो मैं आपको दिखाऊंगा।
देखिए कितना स्लरी चिपका हुआ है, तो इसको मैं हम अभी केमिकल में डाल रहे हैं। देखिए कितना उभरा उभर आ रहा है इसमें। देखिए दोस्तों, ये इतना तेज़ केमिकल है कि इसका कोई मुकाबला ही नहीं है। ये तो Aluminium के लिए बना हुआ केमिकल है। अगर आपने इससे लोहे का प्लेट वॉश करने की ट्राई की तो बहुत ही भारी पड़ सकता है, क्योंकि इसमें लोहा गल जाता है। अगर आपने लोहे का प्लेट डाल के वॉश किया फिर बाहर निकाला तो मान के चलो वो आपको एक ही रिपीटेशन या दो ही रिपीटेशन देगा, उसके बाद पूरा प्लेट है वो सड़ जाएगा, उसमें जंक लग जाएगा, तो पूरा आपका प्लेट बेकार जाएगा। तो आप ये केमिकल को सिर्फ और सिर्फ Aluminium formwork वॉश करने के लिए ही लगाइए और कोई चीज़ के लिए मत इसको यूज़ कीजिए। देखिए कितना तेज़ केमिकल है, आपको दिख रहा है। और हाँ दोस्तों, दूसरी बात मैं बता दूं, कई लोग क्या करते हैं Aluminium formwork को वॉश करने के मतलब सफाई करने के लिए ग्राइंडर का यूज़ करते हैं। वो बिल्कुल ही रॉन्ग प्रोसेस है। आप ग्राइंडर से उसको घिस के कभी भी, वायर ब्रश से कभी भी साफ़ मत कीजिए, क्योंकि उससे जो formwork है उसके ऊपर एक हल्का सा स्क्रैचेस आ जाता है, तो तब तो साफ़ हो जाएगा, लेकिन क्या है कि स्क्रैचेस की वजह से जब आप उसको दूसरी बार यूज़ करोगे तो उसमें सीमेंट स्लरी चिपकने का चांसेस और बढ़ जाता है, क्योंकि उसका सरफेस सरफेस स्मूथनेस था वो निकल गया है, उसके ऊपर स्क्रैचेस आ गया है, तो उसको मतलब और स्लरी चिपकेगा तो वो आपको बेकार बना देगा, आपका बात है वो मतलब वो सही नहीं है। तो आप वो मेथड कभी भी यूज़ मत करें इसमें। अभी मैं आपको बताऊंगा कि मैंने एक फर्मा है उसको पानी से वॉश नहीं किया था और दूसरा फर्मा है उसको पानी से वॉश किया था। तो अब जो पहला फर्मा देख रहे हैं उसमें देखो एक कितना काला काला मतलब वो सरफेस हो गया है। तो वो बिना मतलब वॉश करने के बाद उसमें पानी नहीं लगाया था, उसके पीछे जो फर्मा रखा है उसमें मैंने पानी लगवा दिया था, तो वो कितना चमक रहा है। तो ये है
अपना Aluminium वॉश करने का पूरा मेथड। दोस्तों एक बार ख़ास ध्यान रहे, आपको इससे वायर ब्रश लेकर ग्राइंडर से नहीं सफाई करना है, उससे सरफेस पे एक स्क्रैच क्रिएट हो जाएगा तो अपना जो फर्मा है वो फिर से ख़राब होने का चांसेस और बढ़ जाएगा। तो आप वो मेथड कतई यूज़ मत करिए। आखिरी तक मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.